क्योंकि जानते हैं आप तलवार के धार पर चल रहे हैं, ऐसे प्रतियोगिता के दौर में आप परीक्षा दे रहे हैं जब बहुत भारी कंपटीशन विद्यार्थियों के बीच में हो चुका है, बहुत अधिक संख्या में स्टूडेंट एग्जाम में शामिल हो रहे हैं, जिसके नाते कंपटीशन इतना ज्यादा है कि एक एक नंबर, एक एक क्वेश्चन सफलता और असफलता को निर्धारित कर रहा है। ऐसे समय में महाराणा प्रताप की तरह पराक्रम दिखाने की जरूरत है, सुभाष चंद्र बोस की तरह पराक्रम दिखाने की जरूरत है और बहुत ही उत्साह और उमंग के साथ अपने लक्ष्य के लिए एक एक पल जानते हैं मरने मिटने की जरूरत है। अगर ऐसा आप करने की सोच रखते हैं तभी जानते हैं सिविल सेवा के एग्जाम को पास कर सकते हैं। सिविल सेवा का एग्जाम पास करना आज के समय में किसी जानते हैं बड़े पराक्रम से कम स्तर पे संभव नहीं है। आप सोचिए, आज के 20 साल पहले मात्र जो है पच्चीस हजार, तीस हजार लोग एग्जाम देते थे। यूपीएससी का एग्जाम 99 में मुझे याद है पच्चीस हजार लोगों ने फॉर्म भरा था और आप नेट पे सारी चीजें चेक कर सकते हैं। और अगर 1980 में सिर्फ 4000 लोगों ने फॉर्म भरा था, उन्नीस सौ छियानवे में सिर्फ बारह हजार, तेरह हजार लोगों ने फॉर्म भरा था और आज जानते 10-12 लाख लोग फॉर्म भर रहे हैं और 6-7 लाख लोग एग्जाम दे रहे हैं। ऐसे में सफलता जानते कैसे सुनिश्चित होगी? जब इस कठिनाई को ध्यान में रख करके, इस संघर्ष को ध्यान में रख करके आप अपनी रणनीति बना रहे होंगे और एक एक पल जानते खपा रहे होंगे। ज्यादा नहीं, अपने जीवन का सिर्फ 1 से 2 साल स्वयं के लिए दे दीजिए, आपकी सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा और आपके पूरे जिंदगी की समस्या का जानते हैं समाधान इन्हीं 1-2 वर्षों में हो जाएगा। लेकिन सामान्यतः विद्यार्थी कहते तो हैं, लेकिन यही कंटिन्यूटी में 1-2 साल कोई दे नहीं पाता। जो दे पाता है वो जानते अच्छे रैंक के साथ सफल होता है। बहुत सारे लोग बहुत ज्यादा पढ़ने के चक्कर में और तमाम बहुत अच्छा करने के चक्कर में रहते तो हैं, लेकिन वो कंटिन्यूटी और अनुशासन नहीं बना पाते, जिसके नाते जानते हैं सारी चीजें बेकार हो जाती है। तो बहुत धैर्य के साथ, बहुत अनुशासन के साथ काम करने की जरूरत है।